ताजमहल के बंद तहखाने का डरावना रहस्य। पूरी दुनिया आज भी कई रहस्यों से भरी पड़ी है। कुछ रहस्य को सिर्फ एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी कहकर छोड़ दिया जाता है और पूछो इन देशों की सरकारी संस्थाएँ आज भी छिपाने की कोशिश कर रही है। भारत में भी कई ऐसे रहस्य हैं जिसने दुनिया को चकरा करके रख दिया है। कई रहस्य हैं जो दुनिया के सामने आ चुके हैं, लेकिन अभी भी कई ऐसे रहस्य भी हैं जो आज भी सबसे छुपा कर रखे जा रहे हैं। ऐसा ही रहस्य है ताजमहल के तहखाने का रहस्य। यह एक ऐसा रहस्य है जिसे सबको बताने से हर सरकार डरती है। तो आज हम बात करने वाले हैं ताजमहल के उस दरवाजे के बारे में जिसे खोलने से सरकार भी डरती है। दरअसल ऐसा माना जाता है कि ताजमहल का निर्माण साल 1631 में शुरू करवाया गया था और सोलह में बनकर तैयार हुआ और इसे आज भी निर्माण कुशलता का एक विशाल नमूना कहा जाता है। शोधकर्ताओं ने इस पर कई शोध किए और उनका मानना है कि ताजमहल के नीचे हजार से भी ज़्यादा कमरे हैं। उनका मानना है कि ताजमहल जितना ऊंचा है, यह धरती के अंदर भी उतनी ही गहराई तक बनाया गया है। उस जमाने में कोई भी किला बनाया जाता था तो उसमें से बाहर निकलने का रास्ता भी बनाया जाता था और ऐसा ही ताजमहल के अंदर भी है। इसके नीचे से एक रास्ता भी है जो कहीं बाहर निकलता है, लेकिन और रहस्यमयी तहखानों की तरह उस रास्ते को भी शाहजहां के समय से ही बंद करवा दिया गया। ताजमहल के नीचे के इन कमरों को ईंटों से बंद करवाया गया, लेकिन शोधकर्ताओं का मानना है कि जिन ईंटों से तहखाने को बंद किया गया है, इन ईंटों का निर्माण इन कमरों के बाद किया गया। लेकिन आखिर क्या वजह थी जो इन कमरों को बनाने के बाद इन्हें बंद करना पड़ा? कुछ पुरातत्व विज्ञान और शोधकर्ताओं की इस पर अलग अलग राय है। कुछ का मानना है कि इन तहखानों में मुमताज़ महल की कब्र को रखा गया है और उन कमरों को सरकारी तौर पर बंद किया गया है, लेकिन ऐसा क्यों किया गया है इसकी पूरी जानकारी किसी के भी पास नहीं है। कुछ पुरातत्व शास्त्री और लेखकों का कहना है कि इस जगह पर पहले एक शिव मंदिर था और उसे तेजो महल्य कहा जाता था। बाद में उसके ऊपर ताजमहल का निर्माण करवाया गया, इसीलिए यह तहखाने ताजमहल से भी पुरानी है। लेकिन अब एक ऐसी नई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी सामने आई है जिसके अनुसार ताजमहल के नीचे इन तहखानों में कीमती खजाने भी हो सकते हैं, क्योंकि मेटल डिटेक्टर से इनके नीचे कई तरह की धातुएं होने की पुष्टि हुई है। लेकिन पुरातत्व शास्त्रियों का यह भी मानना है कि इसके अंदर कई ऐसे ऐतिहासिक दस्तावेज भी हो सकते हैं जो हमारे इतिहास तक को बदल सकते हैं। इन तहखानों की खोजबीन की खबरें तो काफ़ी आई, लेकिन इसे कभी खोला नहीं जा सका। इनमें से कई दरवाजे तो खोले गए लेकिन बाद में बंद कर दिए गए, जिससे यह रहस्य और भी गहरा जाता है। ताजमहल के इन दीवारों के पीछे क्या है जिसे जानने से सरकार भी डरती है। अंत में हमारे मन में भी यही सवाल उठता है कि आखिर इन दरवाजों के पीछे क्या है जिसे सरकार भी हमसे छुपाए रखना चाहती है, और क्या सच में इसमें कुछ ऐसा है जो हमारा इतिहास बदल सकता है? एक ना एक दिन तो सच्चाई सामने आए, क्योंकि कहा जाता है कि सच्चाई को छुपाया जा सकता है लेकिन दबाया नहीं जा सकता, और हर सच एक न एक दिन सामने आ ही जाता है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।